तो बच्चों आज का क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है बच्चों, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है। चलिए देखते हैं क्या है क्वेश्चन। क्वेश्चन बोल रहा है Navier Stokes equation, Navier Stokes equation की बात कर रहा है, represents the conservation of Navier, Navier Stokes जो इक्वेशन है वो कौन से कंजर्वेशन की बात करती है, ठीक है। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है energy, mass, pressure and momentum. तो आपको बता दें कि आपके पास इस तरह की तीन इक्वेशन जनरली हम फ्लूइड मैकेनिक्स में देखते हैं। एक आपकी आती है, सबसे पहले आती है आपकी कंटिन्यूटी इक्वेशन, ठीक है, कंटिन्यूटी इक्वेशन। फिर आपकी आती है बच्चों <clears throat> नेवियर स्टोक्स, और उसके बाद आती है आपकी बर्नौली, ठीक है। ये तीन जो इक्वेशंस है ये अलग-अलग चीज़ों की कंजर्वेशन की बात करती है। सबसे पहले अगर कंटिन्यूटी इक्वेशन की बात करते हैं तो आप जानते हैं ये मास कंजर्वेशन ऑफ मास की बात करता है, ठीक है। एंड नेवियर स्टोक्स इक्वेशन बात करता है आपकी Conservation Of Momentum, मोमेंटम की बात करता है, मोमेंटम कंजर्वेशन की बात करता है, ठीक है। और वहीं आप बर्नौली इक्वेशन की बात करेंगे तो ये बात करता है आपकी एनर्जी कंजर्वेशन की, वो भी एनर्जी कौन सी, mechanical energy, conservation of mechanical energy, ठीक है। तो इस तरह की तीन मेन इक्वेशंस आपके पास बनती है जो कि अलग-अलग चीज़ों के कंजर्वेशन, अलग-अलग क्वांटिटीज़ के कंजर्वेशन की बात करती है। Continuity equation mass conservation, Navier Stokes momentum conservation and Bernoulli's equation energy conservation. Clear है। तो यहाँ पे अगर ये एक देखें हम, एनर्जी कंजर्वेशन का हमारे पास हो गया बर्नौली, मास के लिए हमारे पास हो गया कंटिन्यूटी, एंड मोमेंटम के लिए आपका हो गया नेवियर स्टोक्स, ठीक है, नेवियर स्टोक्स आपके लिए कंटिन्यू मोमेंटम के लिए हो गया। लेकिन प्रेशर के कंजर्वेशन का ऐसा कोई भी लॉ आपके पास नहीं है। एनर्जी कंजर्वेशन होता है, मास कंजर्वेशन है, मोमेंटम कंजर्वेशन होता है, pressure can not be conserve और लाइक दिस, ठीक है। तो प्रेशर को इस तरह के प्रेशर के लिए कोई भी इस तरह का कोई लॉ नहीं है कि उसको कंजर्व किया जा सकता है इस तरह का कुछ भी, ठीक है। तो आपके पास तीन ये आ गए, एनर्जी, मास एंड मोमेंटम। हमारे पास पूछा गया था नेवियर स्टोक्स इक्वेशन, तो आपका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा जो कि क्या है, मोमेंटम इक्वेशन। चलिए मैं आशा करता हूँ आपका सारा क्लियर हो गया होगा। जब भी कोई भी क्वेश्चन आपके पास आती है तो आप क्लियरली उसको कॉन्फिडेंटली टिक कर पाएंगे। Thank you so much for watching this video.